ये comparison 1 January 2020 से आज तक की है, ये period पसंद करने का कारण ऐसा है कि हम downfall और अपमुग दोने एक साथ देख सकें। 1 January से माज तक Nifty 38% down था और ये stock 40-45% नीचे गया, ठीक है सभी stocks गिरे थे। 1 January 2020 से current date तक 18% बढ़त ली है stock की price ने। इस stock का प्रदर से Nifty 50 के जैसा ही रहा। Long term में stock ने कैसा performance किया है, वो देखते हैं। 1 January 2014 को share price थी और index था। 6 साल बाद share price थी और index था। Lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 March 2020 को share price थी और index था। और current price है और index है अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए 1. लंबी अउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले 3. जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1.1.2014 को एक लाग रुपे इस share में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1.01.2020 को इस share में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए March में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1.1.2014 के दिन एक लाग रुपे इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1.1.2020 के दिन इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए March 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता Third point Share में जीता Overall Nifty जीता यही figures चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया आज अगर किसी को एक लाग रुपीज invest करने है तो वो क्या करें यह stock में invest करें Nifty 50 stocks में invest करें या FD में invest करें यह share के और Nifty के annualized return percentage हमने देखे हैं वही return percentage अगर भविश्य में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा करें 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 Thank you.